नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल BHAGWAN LOK पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। जी दोस्तों, आज रात से शनिदेव हो गए हैं वक्री। शनिदेव ने बदली अपनी चाल। कलयुग के महाराज और न्याय के देवता भगवान शनिदेव आज रात को एक बार फिर अपनी चाल बदलने जा रही है, जिससे 173 साल बाद राजयोग का निर्माण होगा। जी हां दोस्तों, वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज की रात दस बजकर अड़तालीस मिनट पर शनि कुंभ राशि में वक्री अवस्था में आ जाएंगे। इसके बाद कुंभ राशि में 4 नवंबर 2023 की सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट तक शनि ग्रह वक्री रहकर एक बार पुनः मार्गी अवस्था में आ जाएंगे। और दोस्तों, शनि की वक्री यानी कि उल्टी चाल के साथ शश महापुरुष योग, धन राजयोग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का निर्माण होगा, जो कि कई राशियों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। जी हां दोस्तों, इन राशि वालों को अब भगवान शनिदेव की कृपा से अब मिलेगी अपार खुशियां ही खुशियां। दोस्तों बता दें कि भगवान शनिदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे कि अब इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाली है और इन राशि वालों के जीवन में अब शनि की चाल बदलने से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। भगवान शनि देव के आशीर्वाद से इन राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब शनि देव उल्टी चाल यानी कि वक्री चाल चलती है तो उसे वक्री शनि कहा जाता है। पृथ्वी से देखने पर शनि उल्टी दिशा में चलते हुए दिखाई देते हैं। भौगोलिक रूप से शनि की गति की दशा में कोई परिवर्तन नहीं होता। वर्तमान में शनि अपनी स्वयं की राशि कुंभ राशि में विराजमान है। शनि इस राशि में साल 2025 तक रहेंगे, फिर इसके बाद मीन राशि के यात्रा पर होंगे। बता दें कि शनि के कुंभ राशि में होने से शश महापुरुष राजयोग का निर्माण होगा। वहीं कुंभ राशि में सीधी चाल से केंद्र त्रिकोण राजयोग भी शनि देव बनाएंगे। वहीं शनि वक्री के कारण 20 साल बाद धन राजयोग का भी निर्माण करेंगे, जिससे कि कुछ राशि वालों का नसीब बदल जाएगा और इन राशि वालों को बड़ा धन लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाली है जिनके ऊपर भगवान शनिदेव की चाल बदलने के कारण इनका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी आप इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें। इससे भगवान शनिदेव का आपको सीधा आशीर्वाद प्राप्त होगा। इसके साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं।
इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे समय समय पर किसी प्रकार की महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सकी। तो चलिए शुरू करती है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है। आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम भगवान शनिदेव का भी आता है। भगवान शनिदेव सर्वोच्च न्यायाधीश है और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देती हैं। शनिदेव सूर्य पुत्र और कर्मफल के दाता मानी जाती है और आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान शनिदेव ही हैं। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बात तो यह है कि शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाकर रखती है और यह सभी प्राणियों के साथ उचित न्याय करती है। नमस्कार दोस्तों, जय शनिदेव। स्वागत है आपका हमारी चैनल में। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद पाने के लिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव जरूर लिख दें। इसे भगवान शनिदेव की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। दोस्तों, आज रात से शनिदेव हो गए हैं वक्री। शनिदेव ने बदली अपनी चाल। कलयुग के महाराज और न्याय के देवता भगवान शनिदेव आज रात को एक बार फिर अपनी चाल बदलने जा रही है, जिससे 173 साल बाद राजयोग का निर्माण होगा। जी हां दोस्तों, वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज की रात दस बजकर अड़तालीस मिनट पर शनि कुंभ राशि में वक्री अवस्था में आ जाएंगे। इसके बाद कुंभ राशि में 4 नवंबर 2023 की सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट तक शनि ग्रह वक्री रहकर एक बार पुनः मार्गी अवस्था में आ जाएंगे। और दोस्तों, शनि की वक्री यानी कि उल्टी चाल के साथ शश महापुरुष योग, धन राजयोग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का निर्माण होगा, जो कि कई राशियों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। जी हां दोस्तों, इन राशि वालों को अब भगवान शनिदेव की कृपा से अब मिलेगी अपार खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, बता दें कि भगवान शनिदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे कि अब इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाली है और इन राशि वालों के जीवन में अब शनि की चाल बदलने से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। भगवान शनि देव के आशीर्वाद से इन राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब शनि देव उल्टी चाल यानी कि वक्री चाल चलती है तो उसे वक्री शनि कहा जाता है। पृथ्वी से देखने पर शनि उल्टी दिशा में चलते हुए दिखाई देते हैं। भौगोलिक रूप से शनि की गति की दशा में कोई परिवर्तन नहीं होता। वर्तमान में शनि अपनी स्वयं की राशि कुंभ राशि में विराजमान है।
शनि इस राशि में साल 2025 तक रहेंगे, फिर इसके बाद मीन राशि के यात्रा पर होंगे। बता दें कि शनि के कुंभ राशि में होने से शश महापुरुष राजयोग का निर्माण होगा। वहीं कुंभ राशि में सीधी चाल से केंद्र त्रिकोण राजयोग भी शनि देव बनाएंगे। वहीं शनि वक्री के कारण 20 साल बाद धन राजयोग का भी निर्माण करेंगे, जिससे कि कुछ राशि वालों का नसीब बदल जाएगा और इन राशि वालों को बड़ा धन लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाली है जिनके ऊपर भगवान शनिदेव की चाल बदलने के कारण इनका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी आप इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए शुरू करती है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है। आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम भगवान शनिदेव का भी आता है। भगवान शनिदेव सर्वोच्च न्यायाधीश है और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देती हैं। शनिदेव सूर्य पुत्र और कर्मफल के दाता मानी जाती है और आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान शनिदेव ही हैं। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बात तो यह है कि शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाकर रखती है और यह सभी प्राणियों के साथ उचित न्याय करती है। शनिदेव की कृपा जिस इंसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परेशानी नहीं आती। जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करती है, दूसरों को नुकसान पहुंचाती है, भगवान शनिदेव उन्हीं को दंड देती है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा से 12 राशियों में से कुछ विशेष राशि वालों पर होने वाली है और इन राशि वालों पर भगवान शनिदेव बहुत अधिक कब प्रसन्न हो गए हैं। अब इन राशि वालों की जीवन में किसी भी चीज की कोई भी कमी नहीं रहेगी। आपको बता दें कि भगवान शनिदेव अब इन राशि वालों पर अपनी अत्यधिक कृपा बरसाने वाली हैं। जी हां, जिसके के प्रभाव से इन राशि वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेष कृपा इन राशि वालों पर अब होने वाली है। भगवान शनिदेव की कृपा सिंह राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाली है। इन राशि वालों को भगवान शनि देव के आशीर्वाद से अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कि इन राशि वालों का जीवन अब पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, जिन्हें खुशनसीब भाग्यशाली राशियों की भरी में हम बात कर रही है, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान शनिदेव की कृपा होने वाली है, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वो राशि आती है सिंह राशि, जी हां दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सिंह राशि के लिए शश राजयोग का बनना लाभकारी सिद्ध हो सकता है। जी हां, बता दें कि आकस्मिक धन की आपको प्राप्ति हो सकती है। परिवार के सभी लोगों और रिश्तेदारों के साथ आपके अच्छे संबंध अब बनेंगे। अविवाहितों के लिए रिश्तों के प्रस्ताव आ सकते हैं। इस समय आप पार्टनरशिप का काम भी शुरू कर सकती है। वहीं कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको विजय मिल सकती है। दोस्तों बता दें कि शनिदेव के चाल परिवर्तन से बन रहे केंद्र त्रिकोण राजयोग से आपको आकस्मिक धन लाभ और रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। बिजनेस और कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको लाभ प्राप्त होगा। प्रमोशन और इंक्रीमेंट मिलने के भी योग बन रही है। रोजगार के प्रयास में आपको सफलता मिलेंगे। पुराने रोगों से भी आपको इस दौरान मुक्ति मिल सकती है। आपको बता दें कि आपके ऊपर भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेंगी, जिससे कि अब आपको धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। आपको बता दें इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहती है या पढ़ाई करना चाहती हैं, उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना उनके लिए बन रही है। साथ ही साथ राशि के लोगों के आय में वृद्धि होगी। दोस्तों अगली राशि है मेष राशि। बताना चाहेंगी कि शनिदेव की चाल परिवर्तन से बंद रहे केंद्र त्रिकोण राजयोग इस राशि के लोगों के लिए काफी लाभकारी सिद्ध हो सकता है। धन लाभ के साथ पदोन्नति आपको मिल सकती है। लंबे समय से चली आ रही समस्या से भी आपको निजात मिल सकती है। व्यापार में सफलता के साथ अधिक मुनाफा आपको हो सकता है। परिवार के साथ अच्छा समय आपका बीतेगा। कार्य क्षेत्र में पदोन्नति के अवसर आपको प्राप्त हो सकती है। आपके पैसों से संबंधित सभी समस्याएं भगवान शनिदेव अब दूर करेंगे। आकस्मिक धन लाभ के भी आपको ये योग बनते नजर आ रही है। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपकी राशि वालों के ऊपर अब बन रही है, जिससे कि अब आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाली है और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां। किसी की अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों अगली भाग्यशाली राशि है कुंभ राशि। बताना चाहेंगे कि शनि देव के चाल परिवर्तन से बन रहे शश राजयोग कुंभ राशि के लोगों को लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। आपके चेहरे पर अब एक अलग ही तेज देखने को मिलेगा। आपके बड़े बड़े लोगों के संबंध बनेंगे। वहीं जो काम बहुत दिनों से आपके रुकी हुई थी वो अब बनने लगेंगे। शिवन साथी की इस अवधि में तरक्की हो सकती है।
वहीं इस समय आपको पार्टनरशिप की काम में अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, आपको हम बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आप लोगों के लिए आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव आपके ऊपर बेहद ही प्रसन्न हैं। आपकी मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आपको अब सफलता की नई नई अवसर प्राप्त होने वाली है। उन अवसरों को प्राप्त कर आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें कि जो भी काम आपके रुक रहे थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें कि जो भी कार्य आप शुरू करना चाहती है उन कार्यों में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपकी राशि वालों के आय के साधनों में वृद्धि होगी। जी हाँ, भगवान शनि देव के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर अब प्राप्त होंगी। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशि है वृश्चिक राशि। बताना चाहेंगे कि शनि देव के वक्री चाल चलने से बन रहे शश राजयोग आपको आर्थिक और प्रॉपर्टी के मामलों में लाभकारी सिद्ध हो सकती है। आप इस दौरान वाहन और प्रॉपर्टी खरीदने के लिए अनुकूल समय ये बन रहा है। पैतृक प्रॉपर्टी का लाभ आपको इस दौरान मिल सकता है। रियल एस्टेट, जमीन जायदाद या शनि ग्रह से संबंधित काम करने वाले लोगों के लिए यह समय शानदार साबित हो सकता है। वहीं अगर आप नौकरी पेशा हैं तो आपको नौकरी के अच्छे अच्छे ऑफर भी इस दौरान प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि अगली भाग्यशाली राशि है मकर राशि। बता दें कि इन राजयोगों से आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे और सामाजिक प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ेगी। आपको अपने जीवन के अलग अलग क्षेत्रों से अपार धन लाभ होगा। नई नौकरी के अवसर और व्यापारिक अवसर में कोई बड़ी डील आपको मिलने के योग हैं। इस समय शनि देव की कृपा से आपको भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। किसी भी संपत्ति में निवेश करने का यदि आप सोच रही है तो यह समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपके घर परिवार में इस दौरान खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्रों में सफलता आपको प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति की आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रही है तो यह योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपकी राशि वालों के ऊपर बन रही है और यह समय आपके पूर्णतः पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से जाने ना दें। दोस्तों, अगली भाग्यशाली जो राशि है वह है तुला राशि। बताना चाहेंगे कि तुला राशि वाले लोगों के लिए शनि की वक्री अवस्था में निर्मित त्रिकोण राजयोग बेहद लाभकारी है।
संतान पक्ष में आपको सफलता प्राप्त होगी। निवेश के लिए अनुकूल समय है।